महाराश्ट विधान सबाचुनाओ 2024 के बीच महायुत में भाजपा और NCP के मदभेद लगातार बढ़ते जा रहे हैं बतादी कि भाजपा नेताओं के विरोध के बावजूद दागी नवाब मलिक को मनखुर्द शिवाजी नगर सीट से टिकट देने उसका बचाओ करने और बटेंगे तो कटेंगे नारे का विरोध और मुंबई में प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी की रैली में जिशान सिद्धिकी समेथ NCP के कई उमीदवारों की दूरी से ये बात खुल कर सामने आ गई है नमस्कार आप देख रहे हैं 4PM और मैं हूँ आपके साथ में शोभित पाठक मदभेद ने BJP के सारे समीकरण को महराश्ट में बिगाड़ कर लग दिया है हाल ही में अब देवेंदर फंडविस ने भी ये बात मान ली है कि कई मुद्दों पर अजीद पवार से मदभेद है और हो भी क्यों ना क्योंकि अजीद पवार को ये समझ में आ गया है कि अगर BJP के हां मेहां मिलाई तो BJP के साथ उनकी भी लुटिया डूब जाएगी और इसलिए अजीद पवार अब खुल कर बगावत कर रही है दूसरी और भाच्पा नेता और महराश के उपमुक्मंतरी देवेंद फंडविस अब खुल कर ताल ठोक रही है उन्होंने अजीद पवार और उनकी NCP के साथ मदभेदो की बात को सारजनिक तोर पर मान लिया है बतादे कि TV चैनल के इंटर्विव में फंडविस ने साफ तोर पर कहा कि अजीद पवार के साथ इस बात पर 100% शोर है कि हम नवाब मलिक का काम नहीं करेंगे हमने कहा कि नवाब मलिक को टिकट मत दीजिए हमने वहां सिफसेना को टिकट दिया और उसका काम करेंगे वहीं अजीद पवार ने न्यूज एजनसी एनाई के साथ इंटर्विव में पूर प्रधान मंतरी राजियू गांदी से नवाब मलिक की तुलना करते हुए उनका बचाओ भी किया है कुख्यात अतंकी और भगोडे दाओद इबराहीम के गुर्गों के साथ करीबी और मनी लॉंडरिंग के मामले में जेल जा चुके नवाब मलिक को टिकट दिये जाने पर न्सीपी प्रमुक ने सफाई दी है उन्होंने कहा कि आरोप लगाना असान है लेकिन उन्हें अदालत में साबिद किया जाना चाहिए अभी ये सिर्फ आरोप है लोग तंद्र में कोई भी किसी पर भी आरोप लगा सकता है अब इन बात चीज से तो एक बात साफ हो गई है कि भाजपा और NCP और उनके नेताओं के दिलों की दूरियां बढ़कर गहरी खाई में तबदील हो गई है इसके लावा जीत पवाड ने यूपी के मुक्कमंत्री योगिया दितनात के हाली में चर्चित हुए नारे बटेंगे तो कटेंगे और लोगसभा चुनाओं के नारे अपकी बार 400 पार का सीधे तोर पर विरोध कर अपने रुख को पहले ही साफ कर दिया है और ऐसे ही कई और मामले सामने आने के बाद माने जाने लगा है कि दोनों दलों और उनके निताओं के दिलों की दूरिया लगातार बढ़ गई हैं चुनाओं के पहले टिकट के लिए मारा मारी कर रहे महायुत के दोनों साथी नतीजे आने के बाद उसके हिसाफ से फैसला भी लिए सकते हैं क्योंकि इस बार अजीद पवार ने NCP यानि कि शरत पवार और बारा मती सीट समेट परिवार के लिए प्रेम का भी सारजनिक प्रदर्शन किया रैलियों में आसू बहा कर इमोशनल भी हुए और अब साफ लगने लगा है कि अजीद पवार को अपनी गलती का एहसास हो गया है इसलिए वो अभी से बगावत के मूड में खुल कर नज़र आ रहे हैं बतादे कि बीजेपी अब समझ गई है कि अब अजीद दादार रुकने वाले नहीं हैं और इसलिए देवेंद फण्डविस को जवाद देने के लिए आगे कर दिया है हाल ही में देवेंद फण्डविस ने लोगसभा चुनाओ में महाराष्ट में अजीद पवार के भाजपा के नारे के मिसपायर होने वाली बात को साफ तोर पर खारिच कर दिया पंडविस ने कहा कि लोगसभा चुनाओं में महायूत के प्रदर्शन खराब होने का पहला कारण विपक्ष की ओर से समिधान बदल जाएगा और आरक्षण जाएगा जैसे फेक नेरेटिव फैला जाने और दूसरा कारण उन्होंने कॉंग्रेस का महराष्ट में वोट जिहा के इस्तमाल को बताया है उन्होंने कहा कि हमें कई सीटों पर अल्प संख्यक वोटों के कारण हारना पड़ा क्योंकि कई सीटों पर धार्मिक निताओं ने प्रचार किया धर्मिस्तल से अपीले की गई अब ये दोनों कारण महराष्ट में सपल नहीं होने वाले हैं देवि इसने योगी आदितनात के नारे बटेंगे तो कटेंगे और पीम मोदी के नारे एक हैं तो सेफ है को सही बताते हुए अजीत पवार को करारा जवाब भी दिया उन्होंने कहा कि योगी जी ने जो कहा बटेंगे तो कटेंगे ये तो भारत का इतिहास रहा है भारत जब भी कही गई कि बटेंगे तो कटेंगे वो बिलकुल सही है लेकिन उससे भी ज्यादा मैं मानता हूँ कि जो मंत्र मोदी जी ने दिया कि एक है तो सेफ है वो बहुत अहम मंत्र है अजीत पवार पर बोलते हुए फंडविस ने कहा कि वे अलग विचारों से आए हैं कई बार मुझे लगता है कि जिन विचारों से वो आए हैं उन विचारों ने उनके दिमाग पर कबजा करके रखा है इसके साथ ही उन्होंने एक और एहम बात कही कि हमारी लड़ाई मुख्य रूप से कॉंग्रिस के खिलाफ है महराष्ट में सबसे ज्यादा आमने सामने भाजपा और कॉंग्रिस ही है महराष्ट में लगबग 12 प्रतिशत मुस्लिम वोट बैंक को भाजपा विरोधी ही मानता रहा है महराष्ट में एक करोड़ तीस लाग से ज्यादा अबादी वाले मुस्लिम 38 विधानसबा सीटों पर 20 वीजदी से ज्यादा 9 विधानसभा सीटों पर 40% से ज्यादा बड़े वोट बैंक हैं आम दोर पर भाजपा के पास मुस्लिम उम्मीदवार भी नहीं होते हैं और ऐसे में भाजपा वाले गडबंदन महायूती को मुस्लिम वोटों का नुकसान ना हो इसलिए अजीत पवार के जरिये उनको अपने साथ जोड़े रखने की कवायत की जा रही है लेकिन अजीत के भगावती तेवर बीजेपी पर लगातार भारी पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और इसलिए अजीत पवार फंडविस खुल कर एक दूसरे के सामने ताल ठोक रहे हैं बात इस हद तक बिगड़ गई है कि देवेन फंडविस ने उद्योगपती गौतम अडानी के 2019 विधानसवा चुनाओं के बाद राज में भाजपा NCP सरकार की संभावना पर चर्चा में शामिल होने की खबरों का साफ तोर पर खंड़न किया फंडविस का इसपश्टी करण NCP नेता अजीत पवार के उस दावे के बाद आया है जिसमें उन्होंने कहा था कि अडानी द्वारा दिल्ली इस्तित अपने घर पर आयोजिस सरकार गठनवारता में बीजेपी और NCP के शीर्स नेता शामिल थे इस पर बात करते हुए देविंद पडविस ने कहा कि जब भाजपा और NCP नेताओं के बीच बैठक हुई अडानी भी मौजूद नहीं थे उन्होंने एक इंटर्वियू में बैठक की बात तो कबूली लेकिन साथ ही कहा कि शरतपवार अजीत पवार अमिशा और मैं वहां थे लेकिन गौतम अडानी वहां नहीं थे इससे पहले मेडिया इंटर्वियू में अजीत पवार ने आरूप लगाया था कि वह फंडवेस और अमिशा शरत पवार प्रफुल पटेल 2019 में दिल्ली में अडानी के घर पर बैठक में शामिल थे जिसमें अडानी भी मौजूद थे और इसके बाद अजीत पवार के अलग हुए चाचा शरत पवार ने भी एक इंटर्वियू में अपने भतीजे के दावे का समर्थन करते हुए आरूप लगाया था क्यों दियोग पती ने अपने दिल्ली इस्तित घर पर भाजपा और NCP नेताओं की एक बैठक की मेजबानी की थी वहीं पार्टी सूत्रों का तो यहां तक कहना है कि अजीत पवार ने भले ही जुलाई 2023 में चाचा शरत पवार से बगावत कर ली मगर वो जानते हैं कि सीनियर पवार के खिलाब बोल बचन पार्टी को नुकसान पहुचा सकता है आपको ये भी बता दें कि 2019 के चुनाओं में शरत पवार ने 17 की एक सभा में भीगते हुए भाशर दिया इसके बाद NCP को 54 सीटो पर जीत मिली बीजेपी के हाथ से बाजी फिसल गई थी अजीत पवार इस घटना को अभी तक नहीं भूले हैं बगावत करने वाले एक तालिस विधायक भी शरत का सम्मान करते हैं राजसवा सांसत प्रफुल पटेल ने भी कहा था कि हम शरत पवार का बहुत सम्मान करते हैं निजी तोर पर मैं उनके साथ 35 साल से जुड़ा हुआ हूँ 2024 के विधानसबाद चुनाओं में जीत पवार ने हर विधायक को हिदायत दे रखी है कि कोई शरत पवार के खिलाफ बयान बाजी तक नहीं करेगा साथी NCP नेता ये भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि 53 विधानसबाद सीटों पर BJP के नेता शरत पवार पर व्यक्तिगत हमले नहीं करें पार्टी के नेताओं का कहना है कि NCP अपने विकास एजंडे पर ध्यान फोकस बनाये रखना चाहती है उन्होंने कुछ दिन पहले आदितनात की टिपड़ी की आलोशना करते हुए कहा था कि छतरपती शिवाजी महराज और जोतीबा फूले के पच्चिन्नों पर चलने वाले महराश्ट की तुलना अन्य राज्यों से नहीं की जा सकती है शिवाजी महराज ने सभी समुदाय और वर्गों को एक जुट किया है दूसरे राज्यों से लोग अकसर महराश्ट आते हैं और अपनी बात कहते हैं लेकिन इस तरह की टिपडिया यहां की लोगों को पसंद नहीं आती है और अस्विकार किये जाती है फिलाल कुल मिलाकर बीजेपी को अजीद पवार का विरोध करना भारी पड़ रहा है वो भी हर घंडे के हिसाब से अजीद पवार बीजेपी के लिए वो हड़ी बन गए हैं जिससे ना तो बीजेपी निगल पा रही है और ना ही उगल पा रही है मजबूरन देवेंद फंडविस का चहरा आगे कर अजीद पवार को चुपकराना चाहती है लेकिन अजीद दादा है कि मान नहीं रहे हैं अब देखने वाली बात ये होगी कि देवेंद फंडविस और अजीद पवार कि ये तू तू मैं महायूती को कितना नुकसान पहुंचाती है ये तो आने वाला वक्त बताएगा इस खबर में फिलाल इतना ही ऐसी तमाम राजनीती खबरों के लिए बने रहिए और देखते रहिए 4PM News Network धन्यवाद